नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूँगा। तो narendramodi तो तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बन गए हैं। अब सवाल उठ रहा है कि क्या rahulgandhi भी जल्द ही, बहुत जल्द प्रधानमंत्री बनेंगे? प्रधानमंत्री इन्वर्टेड कोमा में, यानी प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग होंगे या फिर वो शैडो प्राइम मिनिस्टर होंगे, छाया प्रधानमंत्री। आखिर ये शैडो प्राइम मिनिस्टर क्या होता है और rahulgandhi को क्यों शैडो प्राइम मिनिस्टर की भूमिका में आ जाना चाहिए, इसकी विवेचना करने की कोशिश करेंगे। कुल मिलाकर rahulgandhi पर दबाव है कि उनको लीडर ऑफ अपोजिशन बन जाना चाहिए। कैबिनेट मंत्री दर्जे का मंत्री का दर्जा मिलता है, सारी सुख सुविधाएँ मिलती हैं, सुख सुविधाओं से तो लेना देना नहीं, लेकिन लीडर ऑफ अपोजिशन चुना हुआ अगर संसद में बोलता है तो उसके भाषणों को उस रूप में एक्सपंज नहीं किया जा सकता या उस पर बड़ा दबाव रहता है जैसा कि दूसरा साधारण सदस्य के भाषण पर रहता वो किया जा सकता है। दूसरा, leader of opposition rahulgandhi को इसलिए भी बनना चाहिए क्योंकि लोकनीति सीएसडीएस का एक सर्वे बता रहा है कि उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री बेहतर कौन साबित हो सकता है। बत्तीस परसेंट ने कहा narendramodi, लेकिन छत्तीस परसेंट ने कहा rahulgandhi। तो तीन बड़ी बातें हैं। एक, rahulgandhi प्रधानमंत्री narendramodi से उत्तर प्रदेश में ज्यादा लोकप्रिय हैं। दूसरा, rahulgandhi पर जनता का भरोसा बढ़ा है। तीसरा, rahulgandhi में जनता प्राइम मिनिस्टर मटीरियल देखने लगी है, यानी rahulgandhi में प्रधानमंत्री बनने की क्षमता इसको देखने लगी है। rahulgandhi में एक संभावना देखने लगी है। तो इस संभावना को हकीकत का रूप क्यों नहीं देना चाहिए rahulgandhi को लीडर ऑफ अपोजिशन बनकर? लीडर ऑफ अपोजिशन बनेंगे तो सत्ता की जो बेंच है वहां पर प्रधानमंत्री का चेहरा होगा, प्रधानमंत्री होंगे और सामने जवाब दे रहे होंगे बड़े मुद्दों पर rahulgandhi लीडर ऑफ अपोजिशन। और लीडर ऑफ अपोजिशन यानी प्रधानमंत्री के साथ अगर दो सौ तिरानवे होंगे तो rahulgandhi के साथ दो सौ चौंतीस होंगे, जिसकी संख्या आने वाले दिनों में कुछ निर्दलीय भी शामिल हो रहे हैं, दो तीन तो शामिल हो गए हैं। Congress की संख्या भी आप जानते हैं एक सौ एक दो हो गई है, तो दो सौ चालीस तक, दो सौ बयालीस तक की ये संख्या हो सकती है। अच्छी खासी संख्या है, यानी करीब पचास का डिफरेंट है। दूसरा, इसमें आप लीडर ऑफ अपोजिशन रहते हैं तो सीबीआई के डायरेक्टर की नियुक्ति हो, सीवीसी यानी चीफ विजिलेंस कमिश्नर की नियुक्ति हो, सीआईसी यानी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की नियुक्ति हो, इनकी नियुक्तियाँ प्रधानमंत्री लीडर ऑफ अपोजिशन के साथ बैठकर करते हैं। तो ये एक बड़ा एक कायाकल्प सा हो सकता है, मान सकते हैं। संसद में बोलेंगे तो क्या उनके भाषण वैसे ही एक्सपंज कर दिए जाएँगे जैसा पहले होते रहे थे? और अगर ऐसा हुआ तो सवाल उठेंगे।
देश की जनता के सामने सवाल उठेंगे, जनता सवाल उठाएगी। जनता ने इस बार loksabha चुनाव में modi जी से बहुत सारे सवाल पूछे हैं। उनका जो ऑटोक्रेसी वाला तरीका है, तानाशाही जैसा मनमाना एक तरफा फैसले लेना और बहुमत में यकीन नहीं करना, लोकतंत्र में उस रूप में यकीन नहीं करना, इसको लेकर बहुत सारे सवाल उठे हैं। तो संसद के अंदर भी यही रवैया आगे भी रहा तो बहुत सारे सवाल उठेंगे, जिससे गठबंधन की सरकार को थोड़ा डरना पड़ेगा। दूसरा, अगर विपक्ष के नेता को बार बार बोलने नहीं दिया जाएगा तो फिर नीतीश कुमार की पार्टी के लोग क्या इस पर रिएक्ट करेंगे जो सरकार के साथ शामिल होंगे? चंद्रबाबू नायडू जो लोकतंत्र में यकीन करते हैं, उनके लोग कैसे रिएक्ट करेंगे? तो ये एक दबाव, गठबंधन के साथियों का भी दबाव रहेगा। दूसरा, तीसरा मुझे लगता है कि अपोजिशन को चाहिए कि, या कुछ मंथन भी चल रहा है कि अपोजिशन एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाने की तैयारी में है। अपोजिशन को लगता है कि जो वो घोषणा पत्र में चीज़ें शामिल थी, उन चीज़ों में को modi सरकार को लागू करना चाहिए या उस पर लागू करने के तरीकों पर विचार करना चाहिए या कोई रिलीफ देने की कोशिश करनी चाहिए जनता को, तो ये दबाव भी Rahulgandhi बना सकेंगे। एक और बात है कि छाया मंत्रिमंडल की बात कर रहा था, शैडो मिनिस्ट्री की बात कर रहा था और मैं प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग की बात कर रहा था। तो हमारे यहाँ हमने अपना पूरा संविधान मोटे रूप से ब्रिटेन से लिया है और ब्रिटेन में संसद इसी तरह चलती है। सत्ता पक्ष जो सत्ता में आता है उसका एक प्रधानमंत्री होता है, उसके मंत्री होते हैं। तो विपक्ष ये एक शैडो मंत्रिमंडल बना लेता है, यानी विपक्ष का भी एक प्रधानमंत्री होता है, शैडो प्राइम मिनिस्टर, और शैडो मिनिस्ट्री होती हैं, मंत्री होते हैं। मसलन जैसे भारत के संदर्भ में उदाहरण समझाने की कोशिश करूं तो प्रधानमंत्री हो गए narendramodi, लेकिन विपक्ष का एक शैडो मंत्रिमंडल हुआ जिसके प्रधानमंत्री हो गए Rahulgandhi. बड़े मुद्दों पर प्रधानमंत्री जो बोलेंगे modi, उसका reaction shadow prime minister Rahulgandhi देंगे। या फिर मान लीजिए गृह मंत्रालय amitshah को सौंपा जाता है तो सरकार के गृह मंत्री हो गए amitshah, विपक्ष के शैडो गृह मंत्री हो गए मान लीजिए चिदम्बरम, मान लीजिए, चलिए चिदम्बरम loksabha में नहीं है, मान लीजिए कोई और चुनाव जो loksabha में आया हुआ नेता है, जो मनीष तिवारी मान लीजिए, वो हो गए। तो गृह मंत्रालय की तरफ से जो उनके मंत्रालय की तरफ से सवाल जवाब होंगे जिसका जवाब amitshah देंगे, तो सवाल पूछने का काम फिर shadow home minister Manish Tiwari का हो जाएगा। मनीष तिवारी सवाल पूछेंगे और घेरने की कोशिश करेंगे। यहाँ बहुत एक्सपर्ट एक्सपर्टाइज हो जाती है कि विपक्ष में कोई नेता है जिसको अगर आप शैडो गृह मंत्री बना देते हैं तो अपने विषय की वो गहन जांच पड़ताल करता है और सरकार को गृह मंत्रालय के संदर्भ में घेरने की कोशिश करता है। ऐसे ही वित्त मंत्रालय, ऐसे ही विदेश मंत्रालय, ऐसे ही रक्षा मंत्रालय, ऐसे ही कृषि मंत्रालय, ऐसे ही शहरी विकास मंत्रालय और तमाम दूसरे मंत्रालय जो करीब 28, 30, 35 मंत्रालय होते हैं, उसके लिए एक शैडो मंत्रिमंडल होता है। तो क्या Congress या विपक्ष के नेता बैठकर इस पर विचार करेंगे?
सिर्फ होहल्ला मचाने से काम नहीं चलेगा, संसद की कार्रवाई रोकने से भी काम नहीं चलेगा। संसद की कार्रवाई रोकना भी बहुत ज़रूरी होता है, लोकतंत्र के हित में होता है, ये बात अरुण जेटली ने कही थी। लेकिन आप सरकार को हर मुद्दे पर घेरें, जनता का ध्यान अपनी तरफ आकृष्ट कराएँ कि देखिए इस मुद्दे पर सरकार जो ये कदम उठा रही है इसमें ये कमियाँ हैं, ये खामियाँ हैं। अगर हम होते, अगर मैं वित्त मंत्री होता, मतलब विपक्ष का शैडो वित्त मंत्री, तो मैं इस, इस, इस योजना का को इस तरह लागू करता या इस योजना को लागू नहीं करता, इसकी जगह कोई नई योजना इस तरह लागू करता जो देश हित में जा सकती थी। तो ये दो तीन रीजंस हो गए। दूसरा, Rahulgandhi की देखिए भारत जोड़ो यात्रा पार्ट वन और पार्ट टू का फर्क पड़ा है। पार्ट वन में वो इकहत्तर loksabha सीटों से गुजरे थे, congress इसमें से छप्पन पर खड़ी और तेईस में जीती। 2019 में पंद्रह में ही जीती थी। दूसरी यात्रा में Rahulgandhi बयासी loksabha क्षेत्रों से गुजरे, Congress 49 पर लड़ी, सत्रह में जीती। 2019 में सिर्फ छह में जीती थी। उनके alliance पार्टनर बयासी सीटों में से तैंतीस सीटों पर लड़े और 28 सीटों पर जीत गए। Rahulgandhi की यात्रा का यह फड़ा, फर्क पड़ा कि दलित वोट का एक बड़, का हिस्सा bjp को कम, एक परसेंट कम वोट मिला, congress को ज्यादा वोट मिला। मध्यम वर्ग में भी bjp को एक परसेंट कम लोअर मिडिल क्लास में और मिडिल क्लास में तीन परसेंट वोट कम मिला। और जो सरकारी योजनाएँ थी, उज्ज्वला हो चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, उसमें भी congress के खाते में या इंडिया alliance के खाते में ठीक-ठाक संख्या में वोट गया। तो आप एक मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाएँगे तो आप सरकार को घेर सकते हैं, जनता के बीच में आपके प्रति आप सहानुभूति भी जगा सकते हैं, एक अल्टरनेट भी पेश कर सकते हैं। अभी क्या होता है कि सिर्फ चुनाव के दौरान ही विपक्ष अपना एक अल्टरनेट पेश करता है। अब पूरे पाँच साल विपक्ष लगातार अल्टरनेट पेश करता रहे, लगातार दीवार बनकर खड़ा होता रहे, लगातार कोर्स करेक्शन करता रहे, लगातार सरकार को कटघरे में घेरने की कोशिश और साथ-साथ विकल्प, हर चीज में विकल्प, हर चीज में शैडो मंत्रिमंडल के थ्रू, शैडो प्राइम मिनिस्टर के थ्रू हर चीज में विकल्प देने की कोशिश करे तो नैरेटिव पूरे पाँच साल तक रह सकता है, जिसका फायदा पाँच साल बाद loksabha चुनाव में इंडिया alliance को मिल, मिल सकता है। लेकिन उससे पहले विधानसभा चुनाव जो अभी सिलसिला इसी साल चार महीने बाद शुरू हो जाएगा, वहां भी मिल सकता है। महाराष्ट्र है, झारखंड है, हरियाणा है, जम्मू कश्मीर है, फिर अगले साल delhi का चुनाव है, उसके बाद साल भर चुनाव ही चुनाव हिंदुस्तान में होते रहते हैं। तो ये प्रेशर टेक्निक पे modi जी को दो मोर्चों पर घेरा जा सकता है। एक मोर्चे पर तो वो खुद ही घिरेंगे गठबंधन के साथियों के साथ, टीडीपी कभी नाराज हो सकता है, नीतीश को कभी मनाना पड़ सकता है, कोई और रूठ कर छोटा दल ना चला जाए तो नैरेटिव ना बिगड़ जाए। फिर विधानसभा चुनाव में अगर महाराष्ट्र और हरियाणा में हार गई bjp तो बहुत सारी स्थितियाँ उलट पुलट सकती हैं और दूसरा मोर्चा मजबूत विपक्ष, एकजुट विपक्ष का होगा। तो ऐसे में दिलचस्प रहेगा कि छाया मंत्रिमंडल, यानी कुल मिलाकर जहाँ से कहानी शुरू की थी, modi जी तो तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए। Rahulgandhi क्या जल्द ही शैडो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे? शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आप मेंबरशिप ड्राइव में जा सकते हैं, मेरी आर्थिक मदद की कोशिश कर सकते हैं। ट्विटर यानी एक्स पर मैं विद्रोही सेवन के, के, के नाम से हूँ, जहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं विद्रोही सेवन। और फेसबुक पर मेरा पेज है Vijay Vidrohi पेज। शुक्रिया मुझसे जुड़े रहने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।